हेलो फ्रेंड्स, एक बार पुनः आपका इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। मित्रों, आज का यह वीडियो बहुत संक्षिप्त है, लेकिन बहुत ही उपयोगी है। नई शिक्षा नीति 2020 का जब से क्रियान्वयन हुआ है, तभी से हम सब जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, सबके सामने यह एक चुनौती के रूप में भी खड़ा है और निश्चित रूप से एक बेहतर भविष्य की संभावना भी लिए हुए है। अब यह इस बात पर निर्भर करता है कि हम इसे किस प्रकार, कितनी योग्यता, कितनी क्षमता, कितनी ईमानदारी, कितनी निष्ठा से इसका क्रियान्वयन करते हैं। इसके क्रियान्वयन को लेकर के जो पहला स्टेप था, जिसमें एडमिशन था, विषय का चुनाव था, मेजर माइनर क्या होंगे, को करिकुलर क्या होगा, वोकेशनल क्या होगा, कौन सा माइनर कब चुना जाएगा, को करिकुलर लगातार तीन वर्षों तक पढ़े जाएंगे, वोकेशनल दो वर्षों तक पढ़े जाएंगे, आदि आदि बातें, प्रवेश में क्या क्या सावधानियां बरतनी हैं, कैसे हमें प्रवेश प्रक्रिया पूरी करनी है, आदि से संबंधित तमाम प्रश्नों की जानकारी के लिए इसके पहले एक वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर लोड हो चुका है। मित्रों, आज फिर काफ़ी कन्फ्यूज़न है, काफ़ी दुविधा है, कोई सामान्य दिशा निर्देश अभी तक नहीं था, इसलिए कि परीक्षा कैसे होगी, Internal Assessment कैसे होगा, प्रश्न पत्र कैसा होगा, मूल्यांकन कैसा होगा, अंकों की सुरक्षा कैसे की जाएगी, अंक विश्वविद्यालय को प्रेषित कैसे किए जाएंगे, आदि आदि। इन तमाम प्रश्नों को लेकर के आज का यह संक्षिप्त वीडियो आप सबकी सुविधा के लिए और एक ही जगह सारी जानकारी बहुत स्पष्ट और संक्षेप में उपलब्ध हो जाए, इस उद्देश्य से इसे बनाने का प्रयास किया गया। मित्रों, हम बहुत समय बर्बाद न करके तुरंत अपने मुद्दे पर आते हैं और हम लोगों ने प्रवेश ले लिया है, छात्रों का एडमिशन हो चुका है। अब प्रश्न आ चुका है कि हम कैसे उनका मिड टर्म कराएंगे, कैसे हम सेमेस्टर एंड का एग्ज़ाम कराएंगे, तो मित्रों, हम जानते हैं कि छात्रों ने तीन मेजर विषय के रूप में चुना हुआ है, जिसमें दो मेजर एक फैकल्टी का, तीसरा किसी अन्य फैकल्टी का भी हो सकता है। इसके अलावा उसने एक माइनर का चयन किया हुआ होगा। यह हो सकता है कि उसने माइनर इस सेमेस्टर में न चुना हो, क्योंकि माइनर पूरे वर्ष में एक ही पढ़ना है, इसलिए वो माइनर दूसरे सेमेस्टर में भी चुन सकता है। और उसने एक को करिकुलर विषय लिया होगा और एक वोकेशनल विषय वो पढ़ रहा होगा। प्रारंभ में ही यह बात स्पष्ट कर देना उचित समझूँगा कि विश्वविद्यालय का जो दिशा निर्देश आया उसके अनुसार वोकेशनल यानी स्किल डेवलपमेंट यानी कौशल विकास की परीक्षा पूरी की पूरी सौ नंबर की महाविद्यालय, विश्वविद्यालय या स्किल पार्टनर ऐसा लिखा हुआ है, अर्थात महाविद्यालय के स्तर पर संपन्न की जाएगी। इसके अलावा जो तीन मेजर, एक माइनर और को करिकुलर हैं, इनके पचहत्तर अंक की परीक्षा विश्वविद्यालय संपन्न कराएगा और 25 अंक की परीक्षा महाविद्यालय संपन्न कराएगा। यही यह बात स्पष्ट रूप से बता देना चाहूँगा कि विश्वविद्यालय द्वारा संपन्न की जाने वाली परीक्षा का स्वरूप बहुविकल्पी होगा। एक अंक के एक प्रश्न पूछे जाएँगे, पचहत्तर अंक की परीक्षा होगी, कोई भी ऋणात्मक मूल्यांकन नहीं होगा, अर्थात निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। और यह परीक्षा बिल्कुल वैसी ही होगी जैसी कि सामान्य परीक्षा विश्वविद्यालय संपन्न कराता है। यहाँ सिर्फ ओ एम आर जमा हो जाएगी और क्वेश्चन बुकलेट बच्चे अपने साथ ले जा सकते हैं, ऐसा विश्वविद्यालय की नियमावली में अंकित है। यह तो रही बात विश्वविद्यालय परीक्षा की, जिसके बारे में हमको आपको विशेष न जानने की ज़रूरत है न प्रयास करने की, क्योंकि यह एज यूजुअल है, जैसी होती रही है उसी तरह से होगी। सिर्फ पचहत्तर अंक की होगी और बहुविकल्पीय होगी। ओ एम आर पर परीक्षा होगी। ओ एम आर बच्चा घर ले जाए, अपने साथ बुकलेट ले जाएगा और ओ एम आर जमा हो जाएगी, जिसे महाविद्यालय नियमानुसार विश्वविद्यालय को हस्तगत करा देंगे। अब मित्रों, रही बात Internal Assessment की। इस नई शिक्षा नीति की सबसे बड़ी अच्छाई यही है कि सतत मूल्यांकन पर अधिक जोर दिया गया है। हम जानते हैं कि सतत मूल्यांकन से विद्यार्थी की वास्तविक क्षमता का मूल्यांकन हो पाता है, क्योंकि एक बार सिर्फ कुछ प्रश्न पूछ करके यह नहीं तय किया जा सकता है कि विद्यार्थी अच्छा है या बुरा है। इस उद्देश्य से आंतरिक मूल्यांकन की पद्धति इस नई शिक्षा नीति में लागू की गई है और उसके लिए पच्चीस अंक निर्धारित किए गए। बहुत साफ साफ हमको जान लेना है कि पच्चीस अंक में विश्वविद्यालय के दिशा निर्देश के अनुसार पंद्रह अंकों की मध्यावधि परीक्षा होगी, जिसे आप मिड टर्म कह सकते हैं, जिसे आप और इसके अलावा दस अंकों में पाँच अंक उपस्थिति पर दिए जाएँगे और पाँच अंक का असाइनमेंट और प्रेजेंटेशन होगा। इन सब के लिए निश्चित दिशा निर्देश निर्गत किए गए हैं। जहाँ तक पंद्रह अंक के मध्यावधि परीक्षा का प्रश्न है, उसके लिए यह निर्धारित किया गया है कि जो पहला प्रश्न होगा कि परीक्षा एक घंटे की होगी, पंद्रह नंबर की होगी। पहला प्रश्न दो नंबर का होगा, जिसके लिए दस से बीस शब्द लिखने होंगे। दूसरा, तीसरा और चौथा प्रश्न तीन अंक का होगा, जिसके जिसको चालीस से पचास शब्दों में जिसका उत्तर देना होगा। पांचवा प्रश्न जो चार अंक का होगा, उसको सत्तर से अस्सी शब्दों में उसका उत्तर देना होगा। इस तरह से जो मध्यावधि परीक्षा होगी उसके प्रश्न पत्र का स्वरूप यह होगा। यह भी निर्देशित है कि यह पाँच प्रश्न ब्लैक बोर्ड पर लिख दिए जाएँगे। परीक्षार्थी बीस पेज की एक उत्तर पुस्तिका खुद अपने पास से ले आएगा और उस पर यह प्रश्न लिखकर इनके उत्तर लिखेगा। इस उत्तर पुस्तिका का अध्यापक जो उस विषय का अध्यापन कर रहा है उसी के द्वारा परीक्षा संपन्न कराई जाएगी, उसी के द्वारा इसका मूल्यांकन होगा और मूल्यांकन करने के बाद उसे अवलोकित करने के लिए छात्र को दे दी जाएगी और छात्र उसे देखकर अपना हस्ताक्षर कर इसे पुनः संबंधित प्राध्यापक को वापस कर देगा और प्राध्यापक इसे रिकॉर्ड के रूप में अपने पास सुरक्षित रखेगा। और इसका मूल्यांकन महाविद्यालय परिसर में ही लाल पेन के द्वारा संबंधित अध्यापक ही करेगा और वह दो प्रतियों में अंकपत्र तैयार करके जो Internal Assessment का प्रभारी है, जो प्राचार्य की देखरेख में कार्य करेगा, उसे सौंप देगा। वह Internal Assessment का जो प्रभारी होगा पूरे महाविद्यालय का अंकपत्र एक प्रति अपने पास सुरक्षित रखेगा <clears throat> और एक प्रति वह विश्वविद्यालय को प्रेषित कर देगा। साथ ही साथ वह अंक ऑनलाइन मोड में विश्वविद्यालय को हस्तांतरित करेगा। इसका मतलब यह है कि जो आंतरिक मूल्यांकन होगा उसका अंक विश्वविद्यालय को ऑनलाइन मोड में भी प्रेषित किया जाएगा और अंक पत्र भी विश्वविद्यालय को प्रेषित किया जाएगा। एक प्रति महाविद्यालय अपने पास सुरक्षित रखेगा। तो यह तो रही मिड टर्म के एग्जामिनेशन की प्रक्रिया।
इसके अलावा जो पाँच अंक उपस्थिति पर मिलने हैं और पाँच अंक विद्यार्थी को असाइनमेंट और प्रेजेंटेशन पर मिलने हैं, उसके संदर्भ में विश्वविद्यालय का ये कहना है कि अगर किसी परीक्षार्थी ने पंचानवे से सौ प्रतिशत उपस्थिति दर्ज की है तो उसे पाँच अंक दिए जाएँ। किसी ने पचासी परसेंट से नाइन्टी फोर परसेंट तक उपस्थिति दर्ज की है तो उसे चार अंक दिया जाए। किसी ने अस्सी से चौरासी प्रतिशत तक अगर उपस्थिति दर्ज की है उसे तीन नंबर दिया जाए। किसी ने पचहत्तर से उन्यासी प्रतिशत तक अगर उपस्थिति दर्ज की है तो उसे दो अंक दिए जाएँ। <clears throat> कभी कभी विशेष परिस्थितियों में यह प्राचार्य को, वाइस चांसलर को अधिकार होता है कि वह पचहत्तर प्रतिशत की उपस्थिति से कुछ छूट प्रदान कर सकता है। यदि ऐसी स्थिति बनती है तो उसे मात्र एक अंक दिए जाएँगे। इसके अलावा असाइनमेंट और प्रेजेंटेशन के लिए जो पाँच अंक निर्धारित हैं, उसमें यह निर्धारित है कि प्रत्येक पाठ्यक्रम से एक असाइनमेंट विद्यार्थी को लिखना है, जिसे वो 500 से 1500 शब्दों के बीच में लिख सकता है। कोशिश यह होनी चाहिए कि वह जो असाइनमेंट तैयार कर रहा है, उसका प्रेजेंटेशन भी कराया जाए। वास्तव में प्रेजेंटेशन को प्रमोट करने के लिए या पावर पॉइंट को बढ़ावा देने के लिए या डिजिटल या कंप्यूटर लर्निंग को प्रमोट करने के लिए इस बात पर जोर दिया गया है कि असाइनमेंट का प्रेजेंटेशन भी अगर कराया जाए तो अच्छा होगा। कुल मिलाकर के यह <clears throat> पूरी प्रक्रिया है जिसके माध्यम से हम नई शिक्षा नीति के असेसमेंट के अंतर्गत जो असेसमेंट की प्रक्रिया है उसको संपन्न कर सकते हैं। और जहाँ तक मुझे विश्वास है कि बहुत ही सरलतम शब्दों में इसकी व्याख्या कर दी गई है और जितने भी पॉइंट्स थे सब कवर कर लिए गए हैं। तो इसी के साथ ही <clears throat> मैं यह वीडियो ये इस उम्मीद से समाप्त करता हूँ कि यह आपके लिए उपयोगी होगा और निश्चित रूप से हम लोग सब लोग मिलकर नई शिक्षा नीति को प्रभावी ढंग से क्रियान्वित करने के लिए पूरी निष्ठा और पूरी ईमानदारी से प्रयास करेंगे और हमें उम्मीद है कि ये नई शिक्षा नीति अपने उद्देश्य को निश्चित रूप से प्राप्त कर पाएगी। Thank you.